नमस्कार दा लीगल उब्जर्वर पर आपका स्वागत है मैं भामने शर्मा आज हम बात करेंगे द्वार का कोट के बार एस्वेशिशन के प्रेजडेंट डॉक्टर एंची शर्मा से नमस्कार सर आपका स्वागत है थैंक यू मैम सर हम आपसे जानना चाहेंगे जो न्यू लोयर्स आते हैं उनके लिए क्या प्लान है आप लोग की तेकि न्यू लोयर्स जो आते हैं उनको सबसे पहले जुबरत पढ़ती है यहां की अवेर्नेस की प्रोसेस की और लीगली प्रोसेस संबदी उसके लिए हम लोग सेमिनार बा जैसे अभी का पास आउट बैच है उस वो आएगा इंटर्शिप के लिए बेसिकली आते हैं सबसे पहले तो उनको प्रॉब्लम फेस करनी पढ़ती है तो उनको इस चीज़े कमफर्ट हो जाए उसके लिए क्या कर देखिए पास जो पास आउट हो जाता उसको इंटर्शिप होती है प्रसेस होता है प्रोंड पर सेस होता है और लोग भाच कड़ते है शु Kritik ते उस देख देखते हैं उससे वह सीखते है लेकिन जो पास हो किकी किजी कमपनी को किसी क EK~~ कर लेते हैं О studio कि सर रबंटा जाएंगे इसके अलावा जो अभिभा इसंके लिए खरेशेशं क की तरफ से क्या सुविधाई दी गई हैं जैसे पहले चेंबर लॉट की गई आज कल पॉस्योटी पर स्पेस हैं इतना स्पेस एविलेबल नहीं है कि जितने लोग आ रहे हैं अभी इस साल जो है आपको हैरानी होगी कि जो एन्रोल्मेंट हुए हैं बार काउंसल आप देले मे अगर सबको सिटिंग और स्पेस और चेंबर अविलेबल करना कहीं भी पॉसिबल नहीं है बलकि जो लोग अल्रेडी अन्रोल्ड हैं जिनके पास-पास साथ-साथ-साल होगे हैं उनको भी अभी चेंबर लॉट में नमबर नहीं आया है तो सबसे बड़ी जो यहां पे प्र प्रवलम आती है मैंनली तो एक बाइफरकेशन के बाद जो कोट कंप्लेक्स बन गए हैं उसकी वज़य से वकील को जो कभी इधर भागना पड़ रहा है कभी उधर भागना पड़ रहा है फिर वहां से कुछ कोट हैं अकॉमिडेट कर लेती हैं कुछ नहीं करते तो सबसे बड़ा तो बाइफरकेशन के बाद जो कोट कंप्लेक्स में अलग लग भागना पड़ता है वो सबसे बड़ी प्रेशानी है फिर जैसे अभी वीसी से सुरू हो गया है वीडियो कॉंफेस से सुरू है जहां परमिशन लेके वीसी से करते है तो वा किनेक्टिविटी की प् कि अगचनी कि प्रेशानी इसा जुड़ा होए एक और कोविड की हम सुन रहे हैं कि फिर से हो सकता है लोगडाउन लग जाए हो सकता है कि फिर से चीजे वैसे ही पाहुच जाए तो वही उसको लिए कर जो आंब suspension की कि तयारी है उसके लिए हम लोग और बीट लाइनिंग विश्वा दिया हर एक फ्लोर पर हर एक फ्लोर पे पांच-पांच-पांच-छे सबसे बड़ा चैलेंज क्या है सबसे बड़ा चैलेंज मैंने बताया कि वो सबसे बड़ा चैलेंज सिटिंग स्वेस का है जो चैंबर अविलेबल कराने का है मैंबर सोब क्योंकि हमारे पास जितने भी कोट कंप्लेक्स हैं उनमें इतनी स्पेस नहीं है कि इतने नई चैंबर और जैसे बहुत बड़ रहे हैं जिसके विए से और प्रिशानी होगा एक और चीज है कि बारे सिट के पास अपना फंड होता है उस फंड की इस्थिती क्या है और इसके फाइदे आप उसे बताएं जी कि बारे सिट के बारे सिट के बारे लिमिटर फंड होता है जैसे अपना हमारे जो फोटो शेट्स काउंटर होते हैं जो चोटी मोटी शॉप्स होती है जो अभी नई कोड कंप्लेक्स बने हैं उनमें तो बहुत ही लिमिटर है और जो पराने कोड कंप्लेक्स में उनमें स्पेस जादा है कि वह बाराइसिशन के पास है लेकिन जो नए कोड कॉम्प्लेक्स बिने है उनके बहुत लिमिते वारेसिशन wysya को दे गई है जैसे कैंटीन से हैं सिर्फ हमारे को दी गई है रोहनी वहाग कोंप्लेक्स तो अभी तक उनकी कैंटीन भी डिश्रीज़ साब के पास है ऐसे सरफ जनरेट करते हैं फंड सरफ फोटोशेड शॉप से और जो फूड कोर्स हैं उनसे या कैंटीन से और कहीं फूड कहीं जी या फिर ब जनरेट नहीं होता ओके सर्फ मैं यह आना चाहते हैं कि बहतरी के लिए आगे क्या ऐसा क्या है आप करने वाले हैं जो अभी कोसिस यह कर रहे हैं कि जो एक तो हम पार्किंग स्पेस बढ़ा पाएं इसके लिए हम लोगों ने डीडे को भी लिखा है और एक दो स्पेस उनक अगर कंश्रक्शन काम सुरू हो जाता है तो कम से कम सो दो सो लोगों को दो सो लोगों को हम उसमें सिटिंग स्वेस अविलेबल करा सेकते हैं एक नया चेंबर कॉंप्लेक्स सुरू करने वाले हैं जैसा कि हमारे बीमसी चेयर्मेन साहब ने कहा था कि जनवरी में तो क्या परिशानिया है आप बताएं एक ब़री देखे दूर-दूर तो अगर हम दोवार का साकेट नि को है बहुत दूर पर दुर का के लिए कड़कर रूमा बहुत दूरा है। मैं आपसे बात करूंगी कि new lawyer जो बंद हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं उनको क्या सुझाओ देना चाहेंगे आप देखें जिटना knowledge गेन कर पाएं एक तो सबसे पहले वो है knowledge गेन करें पढ़ाई रखें क्योंकि हम लोगों को इस profession को practice यसी लिए कहते हैं कि every day is a learning day हर रोज practice है हर रोज ही पढ़ना है और secondly जो हमारे profession में सबसे कम होता जो नए बच्चों के लिए वो है patience जो नए बच्चे आते हैं वो देखते हैं कि जो पराने वकीर उनके पास गाड़ी है उनके पास यह है इतना वह वो करते हैं लेकिन वो उनकी यह भूल जाते हैं कि उन्होंने कितने साल तक यह मैनद करके यहां तक पहुँचे हैं वो चाहते हैं कि पहले साल ही हमें सब कु मिल जाए तो पेशेंस बहुत ज़रूरी है इसके अलावा भी क्योंकि बच्चों को आजकर लगता है कि हम जैसे ही पास आउट हुए तो हमें नौकरी मिल जाए या हम बिल्कुल हो जाएं तो इस पे आम क्या क्या जाएं यह फुरू में जैसे ही वह बिगनर होता है बिगनर म कर पाता है तो वह समझे लिजे साइद एक सक्सेस्फुल लायर बन जाता है अदर्वाइज नहीं तो मिनिमॉम पेरिट आप मानके चलें के पांस साल तक जो आदमी कहीं ने कहीं किसी के साथ बैठ के काम करता है तो तो मतलब सब्सक्राइब गहना चाहते हैं कि पांस साल त अब हर प्रफेशन में यह है कि जब इनिशल कोई भी जाता तो उसका वह पैकेज या वह सेलरी नहीं होती जो उसकी एक्सपिरिंस के बाद होती है तो थिस नौट नूइ इस प्रफिशन इस प्रफिशन इस इन आल प्रफिशन तो यहीं कहना जाते कि अच्छे से पढ़े ताकि उनको जुनों नहीं पढ़ा है उनको याद रहे उते वो इंप्लिमेंट कर सके और पेशन्स रखे पेशन्स रखे थैंक यू सर अम आज साथ जुटने के लिए थैंक यू सो माच अबश्का थैंक यू